मंदिरों की स्थितियां ऐसी बन गई हैं, मंदिर मंदिर प्रतिकर शोधा, देखे जहां तहां अगणित जोधा। हनुमान जी महाराज मंदिरों में जा रहे हैं और मंदिरों में मूर्ति तो दिखाई नहीं दे रही है, योद्धा दिखाई दे रहे हैं। वही स्थिति बनती जा रही है। मंदिरों में भी देखो महाराज, बड़े बड़े योद्धा बैठे हैं, बड़े बड़े राजनीतिज्ञ बैठे हैं। मंदिरों का जो संचालन वैदिक परंपरा से होना चाहिए, मंदिरों के जो पूजा पाठ वैदिक पद्धति से होने चाहिए, उनकी वो क्रियाएं राजनीति की पद्धति से होने लग गई हैं। मंदिरों में वेदों का महत्व खत्म हो गया, मंदिरों में वैदिक परंपरा का खत्म हो गया, मंदिरों में संत विप्र के द्वारा होने वाली उस वैदिक पद्धति का सिद्धांत खत्म हो गया। ये नारद जी महाराज की पीड़ा है। न योगी नैव सिद्धो वा, न ज्ञानी सत्क्रियो नरः। ना मुझे कोई योगी दिखाई दे रहा है, ना सिद्ध दिखाई दे रहा है। ज्ञानी, ज्ञानी तो भैया जिधर चले जाओ वहीं ज्ञानी है, जहां चले जाओ ज्ञान के भंडार भरे हैं। किसी से थोड़ी सी बात तो कर दो कि भैया ये संसार क्या है, यही कहेगा ये संसार नाशवान है, ये संसार तो नाशवान है, यहां कौन लाया है, कौन ले जाएगा। उपदेश ऐसा मिलेगा और पता लगेगा कि महाराज वो पड़ोसी के प्लाट पर कब्जा करके बैठा है। ये स्थिति बन गई है। न सत्क्रियो नरा, उस ज्ञान के द्वारा क्रिया नहीं रही। सज्जनों, ज्ञान का उपदेश देना एक अलग विषय है और ज्ञान के द्वारा उस ज्ञान को अपने चरित्र में लाना, एक क्रियावान होना बहुत कठिन है। और बिना क्रिया के हतश्चा ज्ञानतो नरः, हतो ज्ञानम क्रियाहीनम हतश्चा ज्ञानतो नरः। क्रियाहीन वो ज्ञान, क्रियाहीन ज्ञान उस ज्ञानी को शत्रु बन के मार देता है। ज्ञान है लेकिन क्रिया नहीं है, वो ज्ञान ही उसका शत्रु बन जाता है। इसलिए जीवन में अच्छे कर्म करने वाले बनो। अच्छी क्रिया का मतलब अच्छे कर्म करने वाले बनो। सत्क्रिय, सत्क्रिय माने अच्छा करने वाले। और सत्क्रिय किनको कहते हैं मैं कहूं एकदम सरल करके, अगर कोई बहू बड़ी जिम्मेदारी पूर्वक घर की व्यवस्था को देख रही है, सास के प्रति उसकी श्रद्धा, पति के प्रति उसकी श्रद्धा, परिवार के प्रति उसकी श्रद्धा, वो सत्क्रिय बहू है, वो सत्क्रिय है। वो एक पुत्र अपने धर्म का निर्वाह कर रहा है, वो सत्क्रिय है। सत्क्रिय का तात्पर्य जिसकी क्रिया ठीक है। एक वैश्य, एक शूद्र, एक क्षत्रिय, एक ब्राह्मण अगर अपने अपने धर्म को जिम्मेदारी पूर्वक निभा रहे हैं, वो सत्क्रिय ब्राह्मण, सत्क्रिय क्षत्रिय, सत्क्रिय वैश्य और सत्क्रिय शूद्र हैं। इसलिए सत्क्रिय बनने की कोशिश करो। इन पुराणों को सुनकर के, गुरुओं का संग करके हम अपनी क्रिया को, अपने कर्म को सत कर लें, पवित्र कर लें, अच्छी कर लें।